नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है अभिनिंदन है एक बहुत बड़ी सूचना आपके लिए कि आप लोग परिशान रहते हैं कि इलावाद विश्विदाले में ऐसी क्या पॉलिसी है जिससे कि आपका एडमिशन हो जाए कुछ लोग कोटा ओटा वाले होते हैं कोटा के बाद कुछ लोग यह सोचते हैं कि यहां पर पेड़ सीट है कि नहीं है यहां पर मैनेजमेंट कोटा है कि नहीं है तो यह सारी चीजें हम आपको बता रहें इस वीडियो में आप इस ब्रहम से दूर रहिएगा जो बहकाने करें तो हम बात करते हैं कि बी एच्चु में जैसे पेड़ सीट पर अड्मिशन होता है कि आप कुछ इक्ष्टा पैसे देंगे वहां पर आपका अड्मिशन हो जाएगा पेड़ सीट पर फीज ज्यादा लगती इलहाबाद विस्टी दाले और उससे संबंधित महा विद्धाले में ऐसा कोई भी प्रावधान पेड़ सीट का नहीं है तो पेड़ सीट यहाँ पे नहीं है ध्यान दे दिजिए कोई मेनेजमेंट कोटा नहीं है कि मेनेजमेंट का कोई व्यक्ति आपका अड्मिशन करवा देगा कोई प्रोफेसर देख किसी कभी admission कोई भी नहीं करवाएगा जो teachers quota होता है यानि कि जो professor quota होता है जो university के employee रहते हैं उसमें सिर्फ उनके blood relation यानि कि जो personal relation होता है उनके बेटा और बेटी का ही admission होगा उनके भाई के भी बेटे बेटी का admission उस quota से नहीं होगा तो teachers quota से teachers के बच्चे ही admission लेंगे तो इस ब्रहम से दूर है कि हमारे फलाने धिकाने धंकाने के प्रोफेसर जान पहिचान के हैं तो हमारा admission करवा देंगे तो admission नहीं होगा पागर बनाके पैसा वसूल करके आप से चले जाएंगे हर एक fraud से बचिये कोई भी quota रही है स्पोर्ड quota है उसकी अलग cutoff आती हो इसके लिए अलग interview होगा पीच कोटा है यानि की physical handicap quota है इसके साथ कोई भी paid seat का कोई भी मामला नहीं है तो आप लोग इस अफवाह से बचिए आपको इदम clear analysis किया जा रहा है कि आप लोग एकदम दिल खोल के दिमाग खोल के रखिए भाव में आके कहीं आप फसीय मतम बता रहें आपको वरना रोएंगे अच्छी तरीके से क्योंकि ये सब काम आप अपने माबाप अपने घर परिवार बीना बताए करते हैं जाके कहीं फलाने डेकाने धंकाने के चक्कर में पढ़ जाते हैं तो किसी का कोई काम नहीं आने वाला है ये सारी चीजे नहीं है इलाब आप विद्दाले में कुछ भी रही है बहुत ट्रांसपेरेंसी क अब लोग वेट करें अबश्राइब के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत अभाद कर दो कर दो कर दो कर दो